तो कभी भी अच्छा कॉलेज या बुरा कॉलेज आपका फ्यूचर डिसाइड नहीं करता है। आपका फ्यूचर डिसाइड करता है कि आप टोटल 4 या 5 साल के कॉलेज ड्यूरेशन में आपने क्या क्या चीज़ें सीखी। आज आप बहुत से सक्सेसफुल लोगों को देखोगे ना, तो बहुत से ऐसे हैं जो कॉलेज ड्रॉप आउट हैं, बहुत से ऐसे हैं जिनके पास कॉलेज डिग्री नहीं है, लेकिन अभी भी आज टॉप के टॉप 5% और 10% में आते हैं। इसका रीज़न क्या है? क्या वो उनके पास बहुत बड़ी बड़ी डिग्रीज़ हैं? नहीं, उनके पास नॉलेज है, एक्सपीरियंस है उस पार्टिकुलर फील्ड का। देखो, सबसे पहले गलती तो हम पहले ही कर देते हैं कि अपने हॉबीज़ पे वर्क करने के बजाय कभी-कभी हम दूसरों को देखने लगते हैं कि वो डॉक्टर है, वो इंजीनियर है, वो चार्टर्ड अकाउंटेंट है एंड ऑल ऑफ that. तो हम यहीं पे करियर का चूज नहीं कर पाते कि मेरे अंदर किस चीज़ का हॉबीज़ है, हमें किस चीज़ में आगे जाना चाहिए। तो बहुत से लोगों को ये लगता है कि वो second tier third tier college में है, उन्हें आईआईटी जैसे या मेडिकल में एम्स जैसे कॉलेजेस नहीं मिले, तो यार इसी की वजह से हमारा फ्यूचर सही नहीं बन पाया। And that is totally wrong. अगर आपको ऐसा लगता है कि आपने ऐसा किया इसलिए आपके साथ ऐसा हो रहा है, it means कि जो भी कॉलेज मिला, either second tier college, third tier college and जैसा भी कॉलेज मिला, आपने उसमें मेहनत नहीं करी, आपने उस चीज़ पर फोकस नहीं किया जो चीज़ आपका हॉबी है। देखो, जब आपको कॉलेज नहीं मिलती ना अच्छी, तो आपके पता है आपके पास एक चांसेस मिलती है। बहुत से सक्सेसफुल लोग ये भी कहते हैं कि अच्छा हुआ कि हमें अच्छा कॉलेज नहीं मिला, वरना आज मैं डॉक्टर या इंजीनियर ही रहता। तो पता है, सुशांत सिंह राजपूत को देख लीजिए, ऐसे बहुत सारे सेलिब्रिटीज़ हैं, बहुत सारे स्पोर्ट्समैन हैं जो कॉलेज ड्रॉप आउट है। अच्छा, कॉलेज ड्रॉप आउट इसलिए नहीं है कि उनको कॉलेज की पढ़ाई समझ में नहीं आती थी। कॉलेज एक जरिया उनके लिए है ताकि वहाँ जाकर इंडिपेंडेंटली अपने हॉबीज़ पर मेहनत कर सके। आपके अंदर भी कोई हॉबीज़ है ना, तो अगर आप पेरेंट्स के साथ होते हैं तो उन्हें लगता है कि आप हॉबीज़ पे काम नहीं कर पाओगे या इस फील्ड में आगे नहीं बढ़ पाओगे, डिग्री ले लो, जॉब कर लो और उस पर आगे बढ़ जाओ। लेकिन मैं आपको एक टिप देता हूँ, आपके अंदर अगर हॉबीज़ है और आप कॉलेज जा रहे हो और आपको अपने आप पे बहुत ज़्यादा भरोसा है कि आप इस फील्ड में आगे बढ़ सकते हो, कुछ एक्स्ट्रा कुछ फोड़ सकते हो, तो कॉलेज जाने के बाद आप एक रूटीन सेट कर लीजिए। आप अपने आप से वो वादा कर लीजिए कि हर दिन, इवन सिंगल डे, चाहे पर्व हो, त्यौहार हो, फेस्टिवल्स हो, कुछ भी हो, मैं पर्टिकुलर 1 घंटे, 2 घंटे या कुछ टाइम, एक थ्रेशोल्ड टाइम सेट होना चाहिए, मैं अपने इस चीज़ पर काम करूँगा। और first year, second year, third year तक पहुँचते पहुँचते आप साइमल्टेनियसली काम कर सकते हो। आपके पास 24 आवर्स होते हैं, बजाय इस चीज़ के कि अपने आप को रिग्रेट फील कराओ कि कॉलेज अच्छा नहीं मिला, थोड़ा और बेहतर मिल सकता था, ब्ला ब्ला ब्ला, एक्सक्यूजेस बहुत सारे हो सकते हैं। इवन जो सक्सेसफुल पीपल हैं वो भी अगर चाहें तो अपने अंदर हज़ारों एक्सक्यूजेस बना सकते हैं, लेकिन they don't do. Reason ये है कि आगे बढ़ने के लिए हज़ार एक्सक्यूज नहीं, एक भी काफ़ी है, एक प्रॉब्लम का सॉल्यूशन काफ़ी है, एक ज़रिया काफ़ी है। तो आपके बहुत से टाइम में क्या होता है कि आपके पास हॉबीज़ बहुत सारी चीज़ें होती है। जैसे मैंने एक चीज़ नोटिस किया, एक शॉर्ट नॉर्मल से एग्जांपल देता हूँ। मैंने कॉलेज में देखा है कि मैकेनिकल, सिविल और ऐसे ऐसे बहुत सारे ब्रांचेस होते हैं, इंजीनियर्स की बात कर रहा हूँ। उन्हें लास्ट टाइम में कंप्यूटर साइंस अच्छा लगने लगता है, IT sector एकदम से अच्छा लगने लगता है कि मार्केट में बहुत बड़ा इवोल्यूशन है इसका, ये सीखेंगे अच्छी पैकेजेस मिलेगी। अगर वो चाहें तो फर्स्ट ईयर में भी स्टार्ट कर सकते थे, लेकिन उन्हें लगता है कि फर्स्ट ईयर में ये मैकेनिकल या जो कुछ भी ब्रांच है उसमें जा सकते हैं, और जाते हैं, ऐसा नहीं नहीं जाते। जब उन्हें लगता है कि आपके पर्टिकुलर कोर ब्रांच की चीज़ें आपको समझ में नहीं आ रही है, then switch your branch. लेकिन इससे पहले आपको ये सोचना है कि आप जिस ब्रांच के लिए जा रहे हो क्या उसमें आपको पसंद आ रही है चीज़ें, वो समझ पा रहे हो, वो आपकी हॉबी से मैच करता है, वो आपका काइंड ऑफ गोल है। जिस दिन मेरे से काफ़ी जूनियर्स ये पूछते हैं कि भैया कॉलेज में, इंजीनियरिंग कॉलेज में कौन सा ब्रांच लेना चाहिए। देखो, अगर आप आईआईटी और ट्रिपल IT ऐसे ऐसी चीज़ों में जा रहे हो जहाँ पर वो खुद अलॉट करते हैं कि आपको कौन से ब्रांच लेनी चाहिए, then it is totally different. लेकिन जब आप second tier, third tier college में जाते हो और किसी से आपको राय लेनी पड़ती है कि कौन सी ब्रांच आपको चूज करनी चाहिए, then believe me, don't choose engineering, क्योंकि आपको ही नहीं पता है कि आपको कौन सी ब्रांच लेनी चाहिए। देखिए, मैकेनिकल के बारे में आपको पता है कि मैकेनिकल ब्रांच में क्या क्या होती है, क्या क्या चीज़ें की पढ़ाई होती है। सिविल ब्रांच आपको पता है, आपको पता है ईसी ब्रांच, आपको इलेक्ट्रॉनिक एंड कम्युनिकेशन पता है, आपको इलेक्ट्रिकल एंड इंजीनियरिंग पता है, आपको कंप्यूटर साइंस भी पता है, लेकिन फिर भी अपने आप से पूछ नहीं पा रहे हो कि आपको कौन सा ब्रांच चूज करना चाहिए। तो आपका फ्यूचर खतरे में नहीं होगा क्या? होगा। आप कॉलेज जाने के बाद पछता सकते हो, खुद को रिग्रेट फील होगा कि यार स्टार्टिंग में थोड़ा और सोच लिया होता। ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। बहुत से लोग कॉलेज में रिग्रेट इसलिए करते हैं क्योंकि वो सही गोल नहीं डिसाइड कर पाते, सही चीज़ उनके साथ नहीं होता, और रीज़न आप खुद होते हो। कब क्या कैसे सेलेक्ट करनी चाहिए ये आपके अंदर स्किल्स नहीं है, और अगर है तो उसको यूज करिए, चूज करिए आपको क्या चूज करना है, आपको किस फील्ड में मज़ा आता है, किस फील्ड में नहीं मज़ा आता है। You have to decide for yourself. और जब इस चीज़ का चयन आप खुद से करेंगे ना, तो आपको खुद पे रिग्रेट नहीं होगा कभी भी। कंप्यूटर साइंस की बात करूं तो उनके पास हैकाथॉन होता है, बूट कैंप होते हैं, बहुत से यूनिवर्सिटीज़ होते हैं जो ऑनलाइन कराते हैं कम मिनिमल फ़ी में, और कभी कभी फ्री में भी, वो आप अटेंड नहीं करते। कॉलेज में अच्छी अच्छी चीज़ें होती है, अच्छे अच्छे कोडिंग के लिए या आपके पर्सनल ग्रोथ के लिए, पर्सनालिटी डेवलपमेंट के लिए बहुत सारे करिकुलम्स होते हैं, लेकिन आप उसमें अटेंड नहीं करते। आप उसमें अटेंडेंस प्रॉक्सी लगवा लेते हो और लास्ट में आप कहते हो कि आपका कॉलेज अच्छा नहीं था, आपके कॉलेज की वजह से आपकी placement नहीं हुई। देखो, अगर आप इंजीनियरिंग कॉलेज में आ गए, ये काइंड ऑफ वो मेहनत है जो आपने 11th 12th 9th 10th में किया और आपके पेरेंट्स का मेहनत है जिन्होंने आपको वहाँ तक पहुँचाया, और आपकी placement नहीं हुई, ये टोटली आपका फॉल्ट है।
ऑफ कैंपस ड्राइव ऐसे होते हैं, इंजीनियरिंग के सेक्टर में मैंने देखा है, मेरे काफ़ी सीनियर्स का हुआ था, मेरे तो कैंपस हुए थे लेकिन मेरे काफ़ी सीनियर्स का हुआ था। अभी मैं सॉफ्टवेयर इंजीनियर हूँ क्रेडिट सुइस में, तो कहीं ना कहीं मेरे कॉलेज की वजह से हूँ ना, वहाँ से स्टार्ट हुई थी। उन्होंने placement में सपोर्ट नहीं किया था, लेकिन कॉलेज के टाइम में क्या मेरा रोड मैप होना चाहिए एज ए सॉफ्टवेयर इंजीनियर, मैंने उस चीज़ को फॉलो किया। मैंने सीखा, मैंने बूट कैंप पे अटेंड किया, मैंने हैकेथॉन में पार्टिसिपेट ली ताकि मुझे पता चले कि रियल वर्ल्ड प्रॉब्लम कैसा होता है, प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स को इन्हेंस कर सके। बूट कैंप अटेंड इसलिए किया ताकि मुझे पता चले कि जो चीज़ें मैंने कोर्सेज में कर रखी है, जो कॉलेज वाले मुझे सिखा रहे हैं, उसको मैं कम टाइम में कैसे एक कवर अप कर सकूँ, कैसे पूरा का पूरा कोर्स को मैं 3-4 घंटे में कवर कर सकूँ। इसके लिए मैंने बूट कैंप ज्वाइन किया था और काफ़ी सारे बूट कैंप किए थे। इंटरव्यू में कहने के लिए, एक्सप्लेन करने के लिए मेरे पास बहुत कुछ हो, इसलिए मैंने काफ़ी सारे सर्टिफिकेशंस किए थे। और ये सब चीज़ ऐसी है जो आपको कॉलेज टाइम में करनी चाहिए, अदरवाइज आपको लास्ट में खुद को दोषी कोई नहीं ठहराता। हर कोई एक्सक्यूजेस खोजता है कि मैं किसको दोषी ठहराऊँ। कभी कभी लोग पेरेंट्स को दोषी ठहरा देते हैं कि यार आपकी वजह से अच्छी कॉलेज नहीं मिली, आप थोड़ा और पैसे खर्च करते तो मैं थोड़ा और आगे जा सकता था। Never think like that. आपको जो कॉलेज मिली है ना, उस 4 साल को आप बहुत अच्छे तरीके से यूज करिए। बिल गेट्स बोलते हैं ना कि अगर आप गरीब घर में पैदा लिए this is your fault, लेकिन अगर आप गरीब मर गए this is totally your fault. आपका टाइम किधर जा रहा है इसका मैनेजमेंट सीखिए। आपका placement होगा, कौन कहता नहीं होगा, मैं कह रहा हूँ आपका होगा, बशर्ते उस चीज़ को फॉलो करना होता है। एंड फॉलो कैसे करोगे? फर्स्ट ईयर से you have to start. बहुत से लोगों को लगता है कि फर्स्ट ईयर जो होता है वो कूलिंग डे होता है, नहीं, वो होता है उनके लिए जिनका एक अच्छा कॉलेज मिल गया हो, जिनके पास एक अच्छी placements का जरिया हो, जैसे कि IITs, NITs, triple ITs, जहाँ पे 15-20 लाख रुपए खर्च होते हैं, 30 लाख, इससे बहुत ज़्यादा इंजीनियरिंग का खर्चा होता है। उनको फर्स्ट ईयर में कूलिंग डे मनाना बड़ी बात नहीं है उनके लिए कि चलो चिल मार रहा है, मस्ती कर रहे हैं, थोड़ी सी चल रही है। लेकिन अगर आपको सेकेंड एंड थर्ड टायर आपके बजट के हिसाब से कॉलेज मिली है ना, जहाँ पर placements की अपॉर्चुनिटी कम होती है, आपको फर्स्ट ईयर से मेहनत करनी चाहिए। ब्रांच चाहे आपका जो कुछ भी हो, देखो आप बहुत से लोगों को लगता है कि कंप्यूटर साइंस ब्रांच है तो फर्स्ट ईयर से कर रहा है, कोडिंग सीख रहा है, C, C++, Java, Python, HTML, CSS, ये सब सीख रहा है, बूट कैंप ज्वाइन कर रहा है क्योंकि उसे कोडिंग में नॉलेज चाहिए एंड दूसरे ब्रांचेस के लोग नहीं सीखते हैं। और यही उसका लास्ट में सबसे बड़ा वीकनेस होता है। पर्सनालिटी डेवलपमेंट एक ऐसी चीज़ है जो आपके नॉलेज को हाइड कर देता है। कभी कभी आपके अंदर कम भी नॉलेज होता है ना, तो उसको अंदर करके आपका जो ग्रूमिंग स्किल्स है, पर्सनालिटी डेवलपमेंट, वो सामने आ जाता है और लोग उसी से सवाल जवाब करने लगते हैं, राइट। तो चाहे ब्रांच आपका जो कुछ भी हो, स्टार्ट लर्निंग पर्सनालिटी डेवलपमेंट। अपने पर्सनालिटी को हर दिन इम्प्रूव किया करिए। क्यों करना है ये तो आपको पता चल गया, कैसे करना है ऑनलाइन कोर्सेज लीजिए, बूट कैंप में ज्वाइन करिए ना, हैकेथॉन कोडिंग के लिए हैकेथॉन लीजिए, और यूट्यूब पे बहुत सारे ऐसे कोर्सेज हैं जो फ्री में आपको सिखा रहे हैं पर्सनालिटी डेवलपमेंट।
सिर्फ मोटिवेशन के वीडियोस देखने से आपकी जॉब नहीं लगने वाली या आप सक्सेसफुल नहीं होने वाले। अगर ऐसा होता तो संदीप महेश्वरी सर के वीडियोस पे 7 करोड़ से ज़्यादा व्यूज़ आते हैं पर मंथ। 7 करोड़, तो 7 करोड़ सक्सेसफुल पीपल हर मंथ हो रहे होते। आपको जॉब लगेगी, आप सक्सेस होंगे आपके उस 4 साल के जर्नी में जो आप कितना ज़्यादा चीज़ें को सीख पा रहे हो। एंड वो पैसे कमाने का टाइम नहीं है, वो पैसे कमाने का जो जरिया होता है ना, एक अपने लिए एक तलवार वेपन बनाते हो, उसको शार्प करते हो उस 4 साल के अंदर, और उसके बाद वो आपके लिए बहुत बड़ा हथियार बनता है जिसको आप कहीं भी चलाओ और अपना लाइफ जी सकते हो। आप इस चीज़ को जितना जल्दी समझ पाओ, first year, second year, third year, even अगर लास्ट ईयर में आप आ गए हो तो इस चीज़ को फॉलो करिए अभी से। अभी से देखिए कि आप क्या चीज़ सीख सकते हो, अपना कंपैरिजन करिए वैसे कॉलेज के स्टूडेंट को जो ऑलरेडी IITs में है, अपने सीनियर से कंसल्ट करिए जिन्होंने कंपनी बहुत सारी फोड़ रखी है, जो अभी प्लेस्ड है, जो रियल कंपनीज में वर्क कर रही है, वहाँ पे चीज़ें कैसे चलता है, क्या क्या सीखनी पड़ती है। HR जैसे लोगों से लिंक्डइन पर कनेक्शन बनाइए कि हमें क्या सीखना चाहिए, आखिर कौन से ऐसे फैक्टर्स हैं जो इंटरव्यू के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट करता है। तो HR आपको रियल वर्ल्ड, देखो क्या होता है जब आप इंटरव्यू में बैठते हो ना, तो सामने वाला आदमी आपसे अच्छा एक्सपेक्ट करता है, वो नहीं चाहता कि आप रिजेक्ट हो जाओ, वो चाहता है कि आप बोलो, आप बोलो, आप अच्छी चीज़ें बोलो ताकि वो आपको सेलेक्ट कर ले। आपको एक अंदर की बात बताऊं, HR को भी इसी बात पे पैसे मिलते हैं कि वो कितने अच्छे बच्चे को हायर कराते हैं, और बच्चे आप क्या कर रहे हो। तो आप पर्सनालिटी को इम्प्रूव करिए, आप धीरे धीरे सीखिए, बड़े बड़े लोगों से सीखिए जो फ्री में कोर्सेज देते हैं यार आपके लिए। ड्रेसिंग सेंस सीखिए, ग्रूमिंग सीखिए, बोलने का तरीका सीखिए, कम्युनिकेशन स्किल्स को सुधारिए, अपने जो इंग्लिश है इंग्लिश को सुधारिए। जब आपको पता है कि इंग्लिश एक जरिया है जो इंटरव्यू को क्रैक किया जा सकता है, तो आप इंग्लिश क्यों नहीं सुधारेंगे जब आपको पता चल गया पहले। ये सब ऐसी चीज़ें हैं जो आपको प्री कॉलेज पता चल जाता है, प्री placement पता चल जाता है, प्री इंटरव्यू पता चल जाता है। तो उस पर आपको पता चल जाए कि यही चीज़ वो चीज़ है जो हमें 2 4 5 चीज़ें सीखनी है और हम इंटरव्यू में क्लियर कर सकते हैं, तो then why are you not learning? Start learning from today and thanks me later. आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं किसी और वीडियो में। तब तक के लिए have a good day, see you, bye, keep learning.